हाई फ्रेंड वेलकम टू आबर चैनल लर्निक प्रोगामिग वे यह एश्टीमेल टैटोरियल का फौर्थ वीडियो है जिसमें आज हम सीखेंगे कि एश्टीमेल में पैरेग्राफ टैग क्या होता है उसका यूज़ कैसे करते हैं तो आएए देखते हैं जब भी हम कोई भी वेपेज करेट करते हैं तो जब हम पैरेग्राफ की जरुवत पड़ती है तो हम पी टैग का यूज़ करके अपने पैरेग्राफ को लिखते हैं तो पैरेग्राफ का जो स्टार्टिंग टैग होता है वो पी से होता है जिसका यह क्लोजिंग टैग है यह स् सब्सक्राइबुन लए our windows टो जर अगर बड़ी होती है जो जो word character हमने लिखे है ज्यादा तो वह विंडो के साब्सक्राइब से उसकी line कम ज्यादा होती एẽ, size के अबर डिपेंड करते है हूं हम् हुस्ता ये size करते हैं, तो उसकी साइदा size जो तो आए एक छोटा साम प्रोग्राम देखते हैं और इसके बाद देखते हैं कि यह आखिर परेग्राफ का हम यूज कैसे करते हैं मैंने यहां से प्रोग्राम को सेव कराकर रखा हुआ है परेग्राफ.html नाम से और इसका, मैंने प्रोगाम लिख दिया, पहले इसके मैंने एक heading टाइग लिया है, इस्टू जिसमें हाईओ फ्रेंड मैंने लिख दिया है, अगर आपको heading type के बारे federal में नहीं पता है, तो हमारी पिछली वीडियो में जाए, मैंने उसमें बहुत ही clearly आपको बताया कि heading tag का use कैसे करते हैं अब paragraph का जो tag है वो starting tag P है, मैं P लिखता हूँ यहां पर और यहां से इसका closing tag है, P को close कर दिया, इसको मैं थोड़ा से यहां पर कर दो हूँ, यहां पर मैं थोड़ा से copy कर लिया हूँ कहीं से, paragraph उसको paste कर दिया मैंने, paste करने के बाद इसे control करके मैंने file को save किया, अब चलिए मै इसका browser open करता हूँ, आप देखते हैं क्या होता है, यहां पर मैंने refresh किया है, आप देख सकते हैं कि हाई friend यह heading हमारी print हो रही है, और जो हमारा paragraph है, यहां से लेकर यहां तक print हो रहा है, अगर इसकी मैं size छोटी करता हूँ, तो आप देख सकते हैं, यह इसकी line ज्यादा हो र समान की कहाता हूँ, इसको मैंने copy क्या यहीं से control C किया, और यहींपर इसको paste करतेता हूँ, control inspector file को मैंने save किया, और इहां पर मैं आखर इसको refresh करता हो, यहां पर दूसरा पेरजा़गराफ है, इसको भी मैं यहां से छोटा बड़ इसको मैं close कर देता हूं अब देखिए क्या होता है फाइल को मैं save किया और यहां पर आकर refresh किया तो आप देख सकते हैं कि पर कोई changing नहीं है हम अगर लाश्ट में paragraph का ending टैग जो हमारा closing टैग है तो हम नहीं लगाते हैं जिसमें कोई दिक्कत नहीं है तो इस तरह से paragraph टैग का हम यूज करते हैं तो गाईस इस वीडियो के लिए बस इतना ही अगली वीडियो मैं अगला टैग लेकर आओंगा अगर आ करना ना भूलें गाईस अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन तबहना ना भूलें थाइक्यू सो मच फॉर वाशिंग वीडियो